आयर्वेदिक चिकित्सा दा मुख अंग है रसायन थेरेपी रसायन तो पाव है स्वस्थस्य ओजस करा स्वस्थस्य तो पाव है स्वस्थ रखन वाला ते ओजस करा तो पाव है immunity ते स्ट्रेंथ नू वदोन वाला आव जान दे हाँ सत शिर्यकाल जी मैं हां डॉक्टर गगन प्रीत को और ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयर्वेदिक रसोई आज असी पांज तरांदे बहुत ही स्वादेश्ट ते ताकतवर नाश्ते त्यार करांगे जेडे की रसायन दा कम करंगे ते स्वेर दे समय लई सब तो ज्यादा उत्तम है जे शरीर नू ताकतवर बनाओना चौन दे हो ते बिमारी तो रहेत रखना चौन दे हो आओ शुरुवात कर दे हां सब तो पहला जड़ा सी नाश्ता त्यार करना है एक चिया सीट्स तो त्यार करना है चिया सीड्स इस्तरां दे बरीक बरीक काले जे बीज हुन्दे हन। जेडे लोग दुद या दुद तो बने पदार्था दी वर्तो बिल्कुल भी नहीं कर दे उनना दे लई ए बहुत ही ज्यादा वदिया हन। ये ओमेगा 3 fatty acid दा बहुत चंगा सोर्स हन। ते एक complete protein मनने जान दे हन। इनना दे विच 9 तरांदे essential amino acids पाये जान दे हन। इनना दे चंगी मात्रा दे विच सानू fiber भी मिल जानदा है जिस करके पेट काफी समय तक परिया परिया लगदा है ते असी फालतु खान तो बाच सकदे हन। इनना दे विच healthy fat पाया जानदा है जिड़ा की heart health लई बहुत ज्यादा चंगा हनदा है। इस तो इलावा इनना विच पाये जानदे antioxidants वी heart नू strong करन दे विच मदद कर दे हन। तक जेड़े लोग plant-based food लेन दे हन। उनना दे लई chia seeds दी वर्तो बहुत ज्यादा वदिया है ते गर्मिया दे विच इस दी वर्तो बहुत वदिया तरीक्या नल कीती जा सकती है। आज असी इनना तो तिन तरान दे breakfast त्यार करांगे जेड़े की स्वेर दे समय लैन लेई बहुत ही ज्यादा वदिया हन ते quick बन सकते हन। सब तो पहला असी एक तो दो चम्मचिया seeds तब बिल्कुल चिस्त्रा की इनना दिविचिक लेस पैदा हुन दी है ए थोड़े slimy हुन दे हन। तब पूरा glass जेड़ा है वो पार जानदा है। ए फुल जान दे हन ते थोड़े soft हो जान दे हन। देखो की पूरा glass त्यार हो गया है तो हुन साधी कुल आठ तो दस चम्म चिया सीड्स रुजाना लए जा सकते हन। जदो भी तुसी चिया सीड्स लओ ता पानी पर पूर मात्रा विच पीओ। असे कुछ ड्राइफ रूट्स ले रहे हां जेड़े की पिज्जे होए हन। जिवे की चार तो पंच बदाम ले ले हन। थोड़े मगज हन एक पानी पॉर्णा है बहुत जादा नहीं पॉर्णा ते उस तो बाद असी इसनो ब्लेंड कर लमांगे ते ब्लेंड करन तो बाद साड़े को लिए बहुत ही वदी आप बनाना स्मूदी जड़ी है नट्स वाली ओ त्यार हो जान दी है ते एस सर्फ करन दे ले हैं तुसी इस स्मूधी पादियो ते तोहाडे ले बहुत ही परफेक्ट नाश्ता त्यार है जिड़ा की एंटी एजिंग दावी कम करदा है वाला ते स्किन लई भी बहुत ही ज्यादा वदिया है तरमी दे समय विच चार वजी तो पहला पहला असी इसनू कदे भी ले सक्दे हां अपने हि शक्कर जड़ी है ओ लोड अनुसारसी मिलाई होई है यानि के एक चना सत्तू है असी सत्तू दे विच वी चिया सीड्स नू मिक्स करके ले सक्दे हां दो तो तिन चम्मच चना सत्तू जड़ा है ओ ग्लास दे विच पाल लवो ते फिर उस्तो बाद पानी पाल लवो चंग बिल्कुल भी नहीं पॉनी तुसी चने दा पाउडर सिरफ पाणी दे विच कोल के ले सकते हो ति थोड़े चिया सीड्स इस दे विच मिला सकते हो डाइबिटीस दे रोगी कमेंट्स दे विच वार वार पुछ दे हन की असी कदी-कदी शक्कर, मिश्री या गुड ले सकते हां तब मैं उन्हानू कहूंगी कि तुसी लगातार वीडियोज नू देखो, डाइट नू समझो, तुसी अपना डाइट चेंज करो, एक दिन ओ दिन जरूर आएगा कि तुसी थोड़ा बौत मिश्री या मिठा लैप आओगे हुण असी तीसरी रेसिपी त्यार कर दे हां, इस दे लई मैं थोड़ा जया कट्या होया, आम लै रही हां, एक मैं केला इस दे विच पादता है, कुछ पिज्जे होई ड्राइफ रूट्स जेड़े हन, ओ असी इस दे विच पादेंगे, बरीक-बरी कटके, ते उस तो बा शाम तो पहला पहला तुसी इसनू लै सकदे हो, रात विले किसे वी मौसम दे विच ठंडियां चीज्जां वर्तन लई मनाही किती गई है, बहुत ही चंगा फ्लेवर है, इस दा बिल्कुल इस तरह फीलिंग ओन दी है, जिवें आइस क्रिम खारे होई है, आइस क्रिम दी क काफी मिठे फाल हन, इस कारके थोड़ी जी मात्रा दे विच तुसी इसनू लै सकदे हो, जेडे वेट लॉस कार रहे हन, उना लई वी बहुत हैल्दी ते स्वाधिस्ट रेसिपी है, होन असी अगले ताकतवर नाश्तिवल वद्दे हा, ए है साढ़ी चौथी रेसिपी, इ यो दे विच तड़की होई हींग, ते जीरा, अगनी नू ठीक करन दे विच बहुत ज्यादा मददगार है, आयरवेद्य अनुसार रोगा दी जेडी शुरुवात है, ओ ग्रैनी दुष्टी तो ही हुंदी है, जदो साढ़ी डाइजेशन जेडी है, ओ खराब हो जान दी ह क्योंकि डाइजेशन दा सवाल केवल पेट दे नाल नहीं है, साढ़े तात्तू लेवल तक जेडी डाइजेशन खराब हो जान दी है, इस कारके पूरे सिस्टम दे विच ही खराब भी आ जान दी है, ता अगनी नू तंद्रुस्त रखना बहुत जरूरी है, होड़ असी इ रेसिपी ना जादा ठंडी रहेगी, ते ना जादा गरम रहेगी, क्योंकि बहुते लोग इस तरह दे हुन्दे हन, उनना तो बहुता ठंडा नहीं खादा जान दा, ता ए बिल्कुल बैलेंस रेसिपी त्यार होएगी, ते मखाने दी गल खरिये, ता मखाने तासीर विच कमजोर हन, वार वार उननों फ्रेक्चर हुन्दा है, उनना दे लई ये बहुत ही ताकतवर रेसिपी है, मखाने रोस्ट हो चुके हन, असी एननों एक प्लेट दे विच काड लवांगे, ते थोड़ा जासी ठंडा कार लेना है, जेडे असी स्पाइस एदे अंदर पाए हन वी असी सारे ही एस दे अंदर मिक्स करने हन, एस तरह मखाने रोस्ट करके, ठंडे करके, तुसी स्टोर भी कार सकते हो, ताकि जे तो हाड़ी कोल टाइम काट है, ता तुसी अपना नाश्ता चाटपट त्यार कर सको, आज असी मखाने अंदा राइता त्यार करांगे, ता इस दा जेड़ा वध्या होया काफ़ दोश है, वो काट जानदा है, बहुत सारे लोखन जिनननों दई खान तो बाद बहुत सुस्ती, आलस ते थकान महसूस हुन दी है, ते शरीर विच पारीपन महसूस हुन दा है, ता इस तरह करन दे नाल ए सारियां दिकता नहीं हुन द दे हा, ता इज दई तो बदल जानदी है, ते कोल पचन विच हलका हुन दा है, ते दोशा नों बैलन्स करन वाला हुन दा है, ते दई दे विच भी बहुत चंगी मात्रा देविच केल्शिम ते प्रोटीन हुन दा है, ए रैसिपी अपने आप विच पूरण है, जेड़े लॉस कार रहे हन या जिनना दा वेट थोड़ा ज्यादा खान नाल भी बद्दा है तो उनना नू एस्टे नाल रोटी दी जरूरत नहीं है ए इंस्टेंट नाश्ता जड़ा है वो बन जानदा है ते जेड़े वेट गेन करना चांदे हन ओ एस्टे नाल राज की रोटी खा सक सब्सक्राइब है जिनना नू बहुत ज्यादा लूज मोशन र्हें है या जिनना दा पेट बहुत ज्यादा खराब है। दैं ते अनार दा कॉंबिनेशन उनना लई बहुत वदिया है। दास्तों अगे रक्त तातों यानि के साड़ा बलड बंदा है, खून बंदा है। ना ये ठंडी है ते ना गरम है। थोड़ा जा स्वाद अनुसार तुसी काला नमक वी इस दे अंदर पा सकते हो। ये रेसिपी हुन सर्फ करन दे लई त्यार है। तुसी चाहो ता नाश्ते दे तौरते सिरफ एसे तरा इसनु खादा जा सकदा है। या फिर किसे खिचडी प्रांठे नाल भी तुसी इसनु ले सकदे हो। अपनी पुख दे अनुसार। ये रेसिपी वी लंच तक ले लई जावे ता चंगी है। उस तो बाद सानु दैंदा सेवन नहीं करना चाहिदा। तो ये रेसिपी नु अपनी डाइट वीच जरूर शामिल करना चाहिदा है। ये तो हाड़ी शरीर नु मजबूत करेगी। ते माइक्रो न्यूट्रेंट्स जेडे हैं उनना नु पूरा करेगी। आओ हुन एक होर मखाने तो आखरी रेसिपी त्यार कर दे हां। इस ते लिए असी लगपग 50 ग्राम मखाने ले ले हैं। कुछ असी ड्राइफ्रूट ले हैं जिसे विच बौते ता मैं मगज ही ले हैं। इस तो इलावा तिन तो चार बदाम जेडे हैं उ कटके ले ले हैं। थोड़ी जेई सौगी ले है। दो तिन हरियां इलाइचियां ते दो तिन काली मिर्च दे दाने ले हैं। ते एक ग्लास असी इस दे लिए दुद लेना है। ए दुद बिना मलाईदा ही ले आ है। आओ उन रेसिपी दी शुरुआत कर दे हां। सब तो पहला असी जेडी इलाइची है इस ते दाने कट लवांगे ते काली मिर्च जेडी है इन्ना दोवा नो इकठे ही पीस लेना है। हरी इलाइची ठंडी हुंदी है ते काली मिर्च गरम हुंदी है दोनों मिलाके बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं करनगे बाकी मखाने ते दुद्ध भी ठंडा हुंदा है पर एस स्पाइसेज एस रेसिपी नूँ पचाउन देले ही साड़ी मदद करनगे ते जेडे में लाए हन बहुते करके मगज लाए हन पर जे तोहा नूँ बहुत ज़्यादा गर्मी मैसूस हुंदी है तथ उसी जिन्नावी ड्राइफ्रूट वर्तों पावे ओ सौगी है या बदाम हन इन्ना नूँ पे के ही लेना है बिना पिज्जे इन्ना दी वर्तों ना करो इक कड़ाई लेके असी इस दे विच एक चम्मच देसी के उदा पाद्यांगी जिवें ही क्यों मेल्ट होएगा उस दे विच असी मखाने पाके इन्ना नूँ पुन लेना है मखाने नूँ पुन्नन ते 7-8 मिनिट दा समा लाग जानदा है मखाने जदों अद्देक पुन्ने जान उस्तो बाद ड्राइफ्रूट्स वी इस दे अंदर शामिल कर देो ते उन्ना नूँ वी थोड़ा जया रोस्ट कर लो तांकि एक क्रंच आ जाए ते रेसिपी चंगी बने जे तुसी पिज़े होई ड्राइफ्रूट्स दी वर्तो करना चौन्दे हो ता इस समय मखाने दे विच उन्ना नूँ ना मिलाओ सगों अलाग ही रखलो बाद विच्छी असी रेसिपी दे विच उन्ना नूँ एड़ कर सकते हाँ ए रेसिपी वी बहुत जादा ताकतवर त्यार होएगी ते बहुत ही चंगे रसायन दा कम कर दी है खास तौरते जेड़े पुरुशा दे विच किसे वी तरह दी कमजोरी होवे या जेड़ियां पैना नूँ वार वार गर पात हो रहा है ता दोना लई ही ए बहुत ही जादा चंगी है फर्टिलिटी बूस्टर रेसिपी है जेना महलामा दे विच मीनोपॉस दे दुरान बहुत जादा हॉर्मोनल इश्यूस करके उनना नूँ बहुत जादा कमजोरी थकान ते दिक्कता महसूस हों दिया हन ओ भी इस रेसिपी दी वर्तो कर सक दिया हन ते जिनना नूँ बहुत कट महावारी आंदी है ते एच भी लो होन करके बहुत कमजोरी थकान हुन दी है उनना लई वी ए रेसिपी बहुत ही जादा वदिया है जेडिया मातावा बच्या नू दुद्ध पिलोंदिया हन उनना लई वी ए बहुत चंगी रसाइन रेसिपी है एस दे नाल मातावा नू वी ताकत मिल दी है ते जेडा दुद्ध बच्या नू मिलदा है उसे राही वी उनना नो बहुत चँंगा पोशन मिल जानदा है हुण मखाने जेडे हन ए बिल्कुल रोस्ट हो चुखे हन एसतो बाद आसी उगल्या होया गरम दुद जेडा है दुद जेडा है ओन असी गरम ही इस देविच मिलावांगे इस करके हुन बौता पकॉन दी जरूरत नहीं है एथे नाल दी नाल ही असी इलाइची ते काली मिर्शता पाउडर भी इस दे अंदर पादेना है जेड़ी सौगी है ओवी असी हुन इस दे विच पादेंगे ते जे तुसी पिज़े होई ड्राइफरूट वर्त दे हो ओवी इस वेले ही इस दे विच पादेने हैं एस तो बाद असी इस दे विच लोड अनुसार मिठा पॉना है जेड़े डाइबटीस दे रोगी हैं उन्नानू बहुत कमजोरी हो जान दी है ओवी इस खीर नू ले सकदे हन पर बिना मिठे दे ड्राइफरूट पिज़े हो यस दे अंदर पालो ते मखाने दी बिना मलाई दे दो तो तुसी खीर त्यार कर लो मिठे दी जरूरत इस दे विच नहीं है जेड़े वेट लॉस कर रहे हन उन्नानू भी मिठे दी जरूरत नहीं है बाकी लोग जेडे हन उन मिठा पा सकदे हन वेट गेन करना चौन दे हो ता जादा की दे विच मखाने रोस्ट करो ते जादा मिठा पाओ ता वेट गेन भी होएगा बच्चन लेई भी बहुत ताकतवर रेसिपी है उनना नो असी मिठा पाके ही देनी है जिनननो नींद नहीं आँदी, एंग्जाइटी, स्ट्रेस या डिप्रेशन रेंदा है उनना दे विच वात दोश वात जानदा है उनना दे ब्रेन नो साननो नरिश करन दी जरूरत हुन दी है एस करके दिमाग नो ताकत देन दे लई ए रेसिपी बहुत जादा चंगी है बौते पेशेंट मैंनो ए जरूर कहन दे हन कि साननो किसे तरा दे ड्राइफ रूट्स नहीं पच दे तो हाननो रोटी खान देनाल कोई ड्राइफ रूट्स नहीं पच सकदा ए अपने आप विच एक पूरा दा पूरा मील है तुसी इसनो परे पेट नहीं लेना स्वेरे खाली पेट लेना है क्योंकि पूरे रात दी फास्टिंग हो चुकी है पेट जेडा है कई कंटियां तो खाली है ते उस तो बाद इसनो लेन तो बाद दो तो तिन कंटे तक तुसी खाना नहीं खाना पाफ सिद्धा दुपैर दा खाना ही खाना है ए नाश्ता है इस तरह लेके देखो तो हाननो कोई तिजाब नहीं बनेगा पचेगा भी पूरी ताकत मी मिलेगी ते पोशन भी मिलेगा जदो असी पोजन भी पूरा खामांगे ते नाल ताकत वाली चीज खामांगे ता ओ बिल्कुल नहीं पाच सकदी वड़ी उमर विच नहीं पच दे बच्या नू पाच जान दी है पर क्योंकि जवे जवे असी उमर वड़ी हुंदी है मेटाबॉलिजम स्लो हुंदा है ता सानू अपने पोजन देविच कुछ बदलाव ले ओने पैंदेहन ये ज़रूर करो जेड़ा पोजन तो रसायन मिलेगा उसाड़े शरीर नू तंद्रुस्त रखेगा ते एक है अचार रसायन अचार रसायन तो पाव है कि अपने मन नू हमेशा शुद रखना चंगियां चीज़ां वाल लगाणा चंगे लोकां दा साथ करना चंगियां चीज़ां देखना, सुनना ते बुलना एस दे नाल सानू मानसिक तौरते त्रिप्ती रेंदी है असी खुश रेंदे हां ते प्यार वंड़ दे हां एसाड़े मन नू तंद्रुस्त रखदा है जदो असी पूरे पोशन दिगल करदे हां तम मान ते शरीर दोनो तंद्रुस्त होने चाही दे हन फिर असी संपूरन तौरते सिहत मन्धा उमीद कर दी हां कि तुसी ते मैं असी सारे एस सिहत यात्रा दा अनंद मान दे रवांगे तानवाद